Hey guys, welcome back to my channel. तो गाइस ये आप सिल्की स्मूथ और शाइनी हेयर्स देख रहे हैं। ये है एक हेयर स्पा जो Matrix Biolage से किया गया है। तो आज मैं इसका पूरा ट्यूटोरियल आपको बताने वाली हूँ कि अगर ये आपके पास है या आप इस टाइप के हेयर स्पा लेना चाहते हैं तो complete process कैसे करें। तो ये है Matrix Biolage का ultra hydra source hydrating mask लिखा हुआ है, वेरी ड्राई हेयर्स। आप इस क्रीम को एज अ मास्क भी अप्लाई कर सकते हो और हेयर स्पा की तरह भी यूज़ कर सकते हो और डीप कंडीशनिंग करना चाहते हो तो भी यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्लाइंट का हेयर हेड वॉश करना है, या अगर आप खुद कर रहे हैं तो अपना हेड वॉश कीजिए। Depends on your hairs, smoothing है या नॉर्मल हेयर्स है उसके हिसाब से आपको शैम्पू यूज़ करना है। और हेड वॉश के बाद जो हमारी ये मास्क है उसको जैसा आप देख रहे हैं सेक्शन बाय सेक्शन हेयर्स पे अप्लाई करना है, कॉम करते जाना है और एप्लीकेशन जो है वो बहुत अच्छे से करना है जैसे आप हेयर स्पा में करते हैं। तो आप इसको अपने आप भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि सैलून में ही हो सकता है ये प्रोसेस। आप केवल ये मास्क रखिए अपने पास और इस तरीके से सेक्शन बाय सेक्शन जहाँ पे भी आपके हेयर्स बहुत ज़्यादा ड्राई लग रहे हैं, डैमेज लग रहे हैं, तो ये ट्रीटमेंट आप खुद भी कर सकते हैं। तो क्रीम को ऐसे अप्लाई करना है सेक्शन बाय सेक्शन। एप्लीकेशन में ही ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है क्योंकि ये क्रीम का एप्लीकेशन बहुत अच्छा हो जाए तो फिर रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो गाइस इस तरीके से हमको अप्लाई कर देना है पूरे हेयर्स में। और जैसा कि आपको पता है कि जो स्पा होता है या डीप कंडीशनिंग, दोनों प्रोसेस में आपको क्रीम एप्लीकेशंस के बाद रिलैक्सेशन या मसाज, हेड मसाज करना है। तो हेड मसाज आपको अराउंड डिपेंड करता है कि क्या प्रोसेस है, around fifteen to thirty minutes in between आपको हेड मसाज करना है। और बहुत अच्छे से हेड मसाज करके उसके बाद हमको स्टीम देना है। अब ये समर का टाइम है तो आपको स्टीम ज़्यादा नहीं देना है, फाइव टू सिक्स मिनट ही स्टीम दीजिए। और अगर लगता है कि हेयर्स ज़्यादा ड्राई हैं तो स्टीमिंग को अवॉइड कीजिए। अगर आपके हेयर्स थोड़े से हाइड्रेटिंग है तो आप स्टीम ले, लेकिन अगर आपके हेयर्स की कंडीशन ज़्यादा ख़राब है तो आप स्टीम को अवॉइड करें। स्टीम कोई ज़्यादा नेसेसरी नहीं होता है इस प्रोसेस में।
तो जो आपको ये हेयर स्पा बता रही हूँ इसका रिज़ल्ट अच्छा है और आप अभी देखेंगे भी फाइनली इनके हेयर्स कितने सिल्की और शाइनी हो जाते हैं। तो ये देखिए अब ये हेड मसाज स्टार्ट हो गया है और ये around fifteen to thirty minutes head massage हुआ है। और इसके बाद हेड मसाज के बाद आपको स्टीमिंग लेना है। तो मैंने स्टीमिंग दिया था इनको और अराउंड फाइव टू सिक्स मिनट्स ही दिए थे। और उसके बाद स्टीमिंग के बाद जो है वो हम लोगों को इनका रिंस करना है जो क्रीम हमने अप्लाई किया, लेकिन वो क्रीम के एप्लीकेशन स्टीमिंग के बाद आपको डायरेक्ट हेड वॉश नहीं करना है। पहले तो आपको ठंडे होने देना है, कुछ टाइम तक आपको उसको अपने हेयर्स पे रखना ही है। अराउंड फिफ्टीन टू थर्टी मिनट्स आप रखें तो अच्छा है, क्योंकि वो क्रीम को टाइम मिल जाएगा, ड्यूरेशन मिल जाता है। तो इसलिए जो क्रीम है जितना मैक्सिमम टाइम आपके हेयर्स पे रहेगा वो उतना अच्छा काम करेगा। तो ये देखिए रिंस कर दिया है स्टीमिंग के बाद। और रिंस करने के बाद जैसा आप देख रहे हैं हेयर्स को जो ड्राई करना है बड़े प्यार से इस तरीके से ही ड्राई करना है, एक्सेस हीट नहीं देना है अब यहाँ पे। और यहाँ पे जो मैं हेयर ड्राई कर रही हूँ वो कूल पे करूँगी, यहाँ पे मैं हॉट एयर्स नहीं दूँगी, क्योंकि हॉट एयर क्या करेगा, जो आपका मास्क का क्रीम है उसका पूरा मॉइस्चर हटा देगा। तो इसलिए आपको हॉट ड्राइंग नहीं करना है। और अगर आपको लगता है कि विदाउट ड्रायर भी काम चल जाएगा तो आप ड्राइंग ना कीजिए। खुद कर रहे हैं तो अगर आप ड्राइंग नहीं करेंगे तो बेटर है, लेकिन एज अगर क्लाइंट आता है तो हमको तो फिनिशिंग करके ही देना पड़ता है, तो इसलिए हम लोग ड्राइंग एयर ड्राई करते हैं कोल्ड टेम्परेचर पे। तो ये ड्राइंग करेंगे अब इसके बाद। और एक और बात को ध्यान में रखने की बात है कि जब आप ड्राइंग करें तो बड़े हेयर्स को एकदम स्ट्रेट डायरेक्शन में ही ड्राइंग करें, ऐसा ना करें कि बिल्कुल अपोजिट अपोजिट डायरेक्शन में आप एयर्स देते रहें। देखिए अब जैसे एक ही डायरेक्शन में ये एयर दिए जा रहा है, कोई जल्दी ना करें कि फटाफट ड्राइंग कर दें, क्योंकि आप जितना आप हेयर्स को अनटाइडी तरीके से ड्राइंग करेंगे वो वैसे ही लुक में आते हैं। तो बहुत स्ट्रेट स्ट्रेट इस तरह से आपको ड्राइंग करनी है धीरे धीरे। और हम यहाँ पे हॉट एयर ड्राइंग नहीं कर रहे हैं, कोल्ड टेम्परेचर पे कर रहे हैं, तो इस बात का ध्यान रखें हमेशा। हेयर स्पा या डीप कंडीशनिंग इस तरह के कोई भी प्रोसेस जिसमें आप हेयर्स को नरिशमेंट दे रहे हो उसमें आप हॉट टेम्परेचर का यूज़ ना करें।
तो इस तरीके से आप देखेंगे ये हेयर्स का लुक कितना अच्छा आया है और आपके हेयर्स को नरिशमेंट भी मिल जाएगा। तो रिज़ल्ट लॉन्ग लास्टिंग रहता है। आप इसको इन बिटवीन मंथ में दो बार तो ले ही सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास खुद कर रहे हैं तो मंथ में दो बार लीजिए। अगर अगर आप सैलून से ले रहे हैं तो एक बार तो ज़रूर विज़िट करें। अगर आपने केमिकल ट्रीटमेंट करा रखा है तो तो आपको कंपलसरी हो जाता है। और अगर केमिकल ट्रीटमेंट नहीं कराया है तो भी आपके हेयर्स अगर ड्राई डैमेज इस तरह के फ्रिजी दिख रहे हैं तो भी आप ये ट्रीटमेंट ले सकते हैं। तो जैसा ये है, अभी आप रिज़ल्ट देखेंगे कितना अच्छा रिज़ल्ट आया है। तो आप बड़े आराम से ये ट्रीटमेंट अपने आप भी कर सकते हैं। ये आपके हेयर्स के नरिशमेंट के लिए है। तो अगर गाइज़ आपको ये मास्क या स्पा क्रीम परचेज़ करनी है तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर देखिएगा। तो गाइज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये हेयर स्पा का रिज़ल्ट कैसा लगा। और गाइज़ आप मुझे टॉपिक भी दे सकते हैं, आपको जो टॉपिक पे वीडियोस देखने हैं या ट्यूटोरियल चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। कोशिश करूँगी उन टॉपिक्स पे भी वीडियो ज़रूर बनाऊँ। And this is the look final. और बताइएगा गाइस कि आपको कैसा लगा। और इस तरह से मिलते हैं नए वीडियो को लेके नया ट्यूटोरियल आपके लिए। Thank you so much guys, bye.